यह मोट सुप गई इसके से आफसों भी लोग वेलकम बैक टो अधर गेंपले वीडियो तो गईस जारा जो हम लोग दुबार से के लिए जा रहे हैं जी डी फाइफ से आफसों भी लोग को पता हो कि यार हमारी इंटर्वर्टर माफिय से फाइट चल लिया है और जब हमने उसके घर पर फर्स टाइम अटैक करा था तो वो वहाँ से अपना जेट लेकर भाग गया था और आकर छुप गया था अपने माउंट शिल्याड वाले सीक्रिट बेस पर आप उसका बेस नहीं भी एक बड़िया सा मैंशन है अब यहाँ पर आकर मैंने उसको मारा भूत उसकी से इसलिए नहीं मारा था क्योंकि मैंने उसकी सारी की सारी प्रोपर्टि अपने नाम करना चाहता था और उस चीज़ को लेने के लिए उसको जिंदा रहना ज़रूरी था लेकिन यहाँ पर अगले ही सीन में हुआ कि जब मैं उसे मार के उसे भ्योश कर दे और वहीं पर कड़ा हुआ था तो भी थोड़ी देर बाद नो उसकी घर पर इतनी सारी पुलिस आगी हैलिकॉप्टर से अब मुझे नहीं पता पुलिस को इनफॉर्म किस ने किया लेकिन वहाँ पर सारी सारी घर बड़ होगी मुझे नहीं वहाँ से भाग ना पड़ा और मैं पैराशूट से भाग कर यहाँ पर आ गया था यह बंद्ध अपना नंगा भाई साफ चट डाइब पैंके लडाई कर रहा है इतनी देर से उससे भीड़ रहा तरह बगने की जरुत नहीं है इतनी देर से मिना कर रहा है मत लड़ो भाई सॏबुढ्ड़ में जान तो बताब हेटशोट पढ़ेगा नहीं अभी तक तो मैंने चुहे को मार देवाई गलती से वैसे गलती से नहीं जान मुझके मारा है क्योंकि मैं देखना चाता था चुहा मरने के बाद कैसा दिख रहा है फिलाल जो भी हो अभी जल्दी से गाड़ी में बैटके हम लोग निकल लेते हैं उसके घर की दरफ और यहां पर अभी फिल हुए और आज ना मौसम भी बहुत ज्यादा खराब हो रहा है ऐसा लग रहा है बहुत तेज बारिश होने वाली है और इतनी तेज भीडिया ने मेरी कार इस वाले पॉल में पता नहीं क्या था जो भी हो अभी ना देखो यार फाल्दू टाइम वेस्ट निकल लेता है उस जो मेरा स्पीड ओमेटर था ना वो भाई सा माइल पर आर की स्पीड में सेट हो रहा था और मैं चेक कर रहा था उसे किलोमेटर पर आर मुझे लग रहा था मेरी ट्रोन बाइक की स्पीड को घतम होगी है अभी फिलाल मैं यहाँ पर तो कोज गोई काम करते हैं जल्दी से जादा जल्दी मचरी थी इसले इसने पहले लागर खड़ी कर दी तो की गाइसार सामने की तरफ में आप लोग देख पारे हो यहाँ पर साफ साफ लिगा हूँ है मांट शिल्यार टूरिस ट्रायल अभी जल्दी से ऊपर चलते हैं और यहाँ पर मेर साफ से ट्रॉली जो है आने ही वाली होगी तो मुझे थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा और वो देखो भाई यह वाली ट्रॉली यह भी गई है तो मेरे को लग रहा है दूसरी आने में लग रहा है पांच मिनट लग जाएंगे और यहाँ पर इससे जादा टाइम तो लगने नहीं वाला चार मांच मिनट ही लगते हैं और तू नहीं जाएगा मेरे साथ अगर ओ भाई एक सेकिन डाड़ी वाले यहाँ पर तुम्हारी ऐसी कित ऐसी मैंने घुसा डंग से मारा भी नहीं तो जो भी हो यहाँ पर ना मैंने इसके बस एक पंच चलाया था और यहाँ पर पहले तो इसने भाई इतना तगड़े तरीकी से मेरे से बचा उसकी बाद उ को यहाँ ट्रॉली या फिर हेलिकॉप्टर यहां के लिए बेस्ट है मतलब यहाँ पर अगर हम बाइक साहते तो मचा तो आता है लेकिन यह टाइम बहुत ज़्यादा लगता है तो सबसे विडिया हेलिकॉप्टर से तो टाइम भी बच जाता है तो की गाई जैसा कि आप ल मौसम जो और जादा खराब हो रहा है मतलब की हवा भी बहुत तेस्टे सल लिए और अगर मौसम और भी जादा खराब हो जाता मतलब आंधी बारिश हो जाती है तो बहुत खतरनाक जगा उस सिचेशन के लिए मतलब कि इस ताइम पर न यहाँ पर कोई भी टूरिस नहीं आ रही रहा है यूफो टाइप कुछ लग रहे है पता नहीं क्या चीज है और नीचे एक एक आग दिखा रह रही है और यहाँ पर एक और इस्पेयशिप सीदो तो नहीं गुझा रखी है और राइड में रॉकिट सा दिखा रहा नहीं तो से भी अ कोई नहीं पर देखने में तो यहां पर से ना मुझे उसका बातरूम दिख रहा है तो मैं इससे ये पता कर सकता हूँ कि यहाँ पर कोई भी मतलब पुलिस वाला नहीं है जितनी पुलिस वाले मैं मार की गा था ना वही सारे के सारे मरे पड़े है अभी ना जल्दी से इसके घर के अंदर एंटरी करते हैं और मुझे देखने कोई सिक्यूरिटी है या फिर नहीं सामनी की तरफ में कुछ टूरिस्ट आ रखे हैं जो कि उसके घर के अंदर देखने हैं बग जाओ यांसा तुमारी ऐसी की तरसी तुमारा क्या काम है आपर और ये तो टाप के उसके घर के अंदर ही चला गए तेरी ऐसी की तरसी निकल अभी ये क्योंकि उसका घर रहे हैं ये मेरा घर होने वाला है तो कि गाईज है अभी ना फटावट से अंडर वाटर माफ़े के घर के अंदर हम लोग एंटर हो जाता है और यहाँ पर आप लोग सामने की तरफ में देख पा रहे हो कि जितने ही पुलिस वाले ना सारे के सारे डाउन हो रखे हैं मतलब कि जिनको मैंने कल मारा था ना वो यहाँ पर आज भी मरे पड़े हैं और यहाँ पर आप लोग सारे के सारे वो पुलिस वाले देख पार हो जिनको मैं कल यहाँ पर मार की गा था तो चलो भाई अभी ना एकदम धीरे धीरे बढ़ते हैं आगे ही तरफ में क्योंकि उपर वाले फ्लोर पर पुलिस ओफिसर्स हो सकते हैं और यहाँ पर अगर उन लोगों ने मुझे देख लिया ना तो फिर से बहुत जादा खत्रा हमें हो सकता है अभी ना फटावट एकदम अराम अराम से हम लोग आगे ही तरफ में चलते हैं यहाँ पर एकाद गोली मैन के और बजा जाता हूँ तो कि guys यहाँ पर ना एक चीज तो confirm हो चुकिए कि यहाँ पर कोई भी पुलिस ओला नहीं है और अगर हम लोग अंदर की तरफ में चल कर देखे तो last time यहाँ पर जो underwater mafia तो मैंने उसको यहीं पर छोड़ा था भई लेकिन यहाँ पर वो है यहीं नहीं भई यहाँ पर देखो इसको last time मैंने इसी वाले bathroom में छोड़ा था यानि कि पुलिस ओलों नहीं से ढूण लिया मतलब कि पुलिस वालों उसको कहां लेकर गई होंगे अभी न मैं एक चीज़ से भी कनफर्म नहीं हो कि मतलब यह पुलिस वालों की प्लैनिंग थी या फिर यह उसी के बंदे से हो सकता है क्या पता उसने पुलिस वालों की अपने नीचे काम करवा रखा हो अगर यह रियल पुलिस थी तो इसको एकदम खतरनाक जगा पर लेकर गई होगी अभी इस चीज़ के बारे में सारी सारी इंफोर्मेशन हमें लैस्टर ही देने वाला है और यहाँ पर इन लोग को एक हेलिकॉप्टर खड़ा था इन लोग के हेलिकॉप्टर में बैटके मैं यहाँ से वापिस से निकल लेता हूँ सीधा यहाँ पर मैं जाने वाला हूँ अभी ट्रैवर के गर पर क्योंकि अभी ट्रैवर की हेल्प की बहुत ज़्यादा जरूरत है तो गैजर देखो अभी न दो चीज के बीच में मुझे काफी ज़्यादा कंफ्यूजन है मतलब क्यार देखो उस बंदे को मारने के लिए मैंने इतनी ज़्यादा जीजान लगा दी मतलब एकदम क्लॉज हो गए थे भाई उसको बस मारना था लेकिन थोड़ी सी पैसो की लाला चो और उसका घर लेने के चक्कर में हम लोगों ने उसे मारा नहीं और वो दुबारा से हमारे हांस से बच कर निकल गया अब मुझे नहीं पता पुलिस वालों उसके ज़ाद क्या करने वाले है यह हैलीकोप्टर वो क्या हो गया एक सिकेंड एक सिकेंड एक सिकेंड एक सिकेंड उतर ना पड़ेगा भाई साब यह बच गे भाई साब सही टाइम पर मैं उतर गया और यह एक तम जटके से आउट ओफ कंट्रोल कैस्ड हुआ मुझे तो समझी नहीं आ रहा बाई यह क्या सीन था अच्छो हो कि वहाला जो पेड़ था ना उस पेड़ में कोई भी टैनी मेट से टकराई नी और यहाँ पर देखो बाई सामने की तरफ से ट्रेन आ रही है बाई एक तम इतने ख़तरनाक से सीन हो रहे है न मुझे लग रहा है बाई कि मैं मेरी मोत जो है बाई यहाँ पर कभी भी कुछ भी हो जा रहा है हेलिकोप्टर पता नहीं कैसे क्राश होगा एक तो फस्ट क्लास हेलिकोप्टर था तो एक आत गोली ना इस पर आकर लग गई थी क्यूंकि यहाँ पर ने इसके एक दो शीशे भी पूरे फूटे पड़े थे तो यहाँ पर हो डोड़ने में बहुत ज़्यादा असानी होगी और ना सामने की तरफ में एक तो गाड़ी तो खड़ी है लेकिनियार मैं सोच रहा था कि कोई बाइक मिल जाती तो ज़्यादा वेट रहता फिलाल चोड़ो ट्रैवर का खरना यहां से बहुत ज़्यादा पास है तो पहु डोगया में ना से काम करöyle है हामें सीधा मिलना चैति हों आपको प्ता हो कि है ठावर क्या और इंथा श वाइफ को यहां पर गिरा रखा है पता नहीं किस लिए उसे किड्नैप कर ला है खार जोड़ो कोई दिक्कत की बाद नहीं है अभी जल्दी से हम लोग न सीधा निकल लेते हैं एरपोर्ट के लिए एरपोर्ट पर अपने गोल्डन चैट में बैट कि हम लोग सीधा चले जना कि यह जो काम है ट्रयवर ने करा है मतलब कि उसकी असानी सापना मुह नहीं तोड़ोग आएगा इसके ऊन्स गंज वेइर इसका उल्दा मूह तोड़ देगा पता नहीं होगा फिलाव अभी उसको पता सब्यू होगा जैसा नॉलमल चलना चलना चलने और अब इ imagen न न बाहर निकालने वह जल्दी से आज़ा ट्रैवर को एज़ा पाइलेट में नहीं बढ़ाने वाले लेकिन इस प्लेन में दो लोग बैठते आगे दरफ चला कोई नहीं त्रैवर रहा गया वहाई ओके त्रैवर जो आचुका है यहां पर अंदर की तरफ में मेरको लग लग गया अब इना फटावर यहां से अपने जैट को जो है बहुत ज़्यादा बढ़िया है यानि यह मैं अपने जैट को ड़ाने में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगने वाला अब भी बस फटावर से रेस दी नहीं है और यहां पर सीधा मेरको टेक ओफ कर लेना है सीधा मुझे लेस्टर का पॉल आया था और लेस्टर ने मुझे वो सारी की सारी information के बारे में बता दिया है कि वो जो अंटरवर्टर माफियों से पुलिस वाले कहां पर लेकर गए होंगे तो लेस्टर कह रहे है ना उसे किसी भी normal hospital में नहीं ले द्यान से अपने plane को यहां पर लैंड करवा देना है बागी तो आप लोग देख पर रहे हैं कितनी अराम से मैंने जट की लैंडिंग करवा दिया है और यहां पर यह लाइन में उतारने के बाद में कितनी तेज स्पीड में चला रहा हूं तो भी नहीं जल्दी से मुझे अपने जट को लेकर चलना है अपने परसनल हैंगर में वहां पर चलकर इसको जो आप कर देंगे तो यहां पर उसका रास्ता जो आगे से बस पीछे से कोई फ्लाइट ना रही हो क्योंकि अगर पीछे से कोई फ्लाइट आएगी नहीं तो भाई बे मतलब क्रैश जाएगा तो अराम से मुझे यहां पर राइट मोड़ना है बहुत ज्यादा फायदा है जब भी मैं अपना मतलब की जेट लेकर कहीं जाता हूनों मेरा बहुत की बात नहीं है अभी ना फटावाट हम लोग यहां से निकलते है सीधा आगे ही तरफ में बागी आप लोग यहां पर देखे रहो एक वैन खड़ी है और जो मेरी ट्रॉन बाइक है वो भी घड़ी है लेकिन एक दिक्कत होग यार ट्रोन बाइक पर एक बार में एक ही है इसको चुरा कर हम लोग निकल लेते हैं सबसे वहले अपने घर पर और फिर सीधा हम लोग निकल लेंगे लॉस सेंटरल हॉस्पिडल अभी पता नहीं है उसके अंदर क्या रहोगा मतलब कि ओ जो अंडर वोर्टर माफिय है पुलिस वाले उसके साथ क्या कर रहे होंगे म जितना भी उसका पैसा है वो सब पुलिस हालों के नाम होजाए मैं चाहता हो कि जितना ही पैसा जितने भी प्रोपरटीस है सारी की सारी मेरे नाम हो जाए और इस चीज़ को करने में भी यह लेस्टर हमारी पूरी हेल्प कर रहा है और यहाँ पर पहली बार इसने गेट खोल दिया अब भी जल्दी से हम लोग सीधा निकल लेते हैं फाल्ब दूबाद बाद में करेंगे तो की जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख पार हो कि मैं पहुचने वाला हूँ लोस सेंटर्स सेंटरल हॉस्पिटल पर अब यहाँ पर ना सबसे अच्छी बात प्रता है कि इस हॉस्पिटल में पहले भी एक बार ही आच चुका हूँ तब ना यहाँ पर कोई भी security नहीं थी मतलब मेरी आराम से entrance हो गी थी क्योंकि यह एक टार से सरकारी hospital है लेकिन इसके अंदर गुने चुने बंदों को भी बुलाया जाता है ऐसे कोई normally अपना इलाज कराने नहीं जा सकता तो यहाँ पर अभी चल कर देखते हैं बागी क्या scene है लेकिना जब मैं इस hospital में आया था तो यहाँ पर कोई भी security नहीं थी अभी फटावर्ट से चल कर देखते हैं यहाँ पर कि इस बारी कोई security है या फिर नहीं है अगर security नहीं होना तो अपने बहुत जादा मज़े आ जाएंगा मैं सीधा घुसूंगा और उस बंदे को लेकर यहाँ से निकल लूँगा तो यहाँ पर आप लोग देख पारे हैं काफी सारे लोग बाहर की तरफ में खड़े हुए है और यहाँ आपको याद हो कि इस hospital में जब मैं पहले आया था तो इसकी बेस्मेंट में भाई सब टैरिस ने अपना बेस बना रहा था अब भाई पता नहीं वह क्या सीन था लेकिन जो भी हो भाई टैरिस बहुत जादा समस्दार होते हैं मतलब कि अपना बेस ऐसी जगह पर बनाया है जहाँ पर किसी को शक ही नहीं हो भाई यहाँ पर आप लोग देख पारे हो कि साफ साफ लिगा हुआ है लॉस सेंटरल होस्पिटल यानि कि हम लोग एक तम करेक् पढ़ेकि हैं पहले अंदर जाने के लिए पाता चैर चोड़ो यह लोग इंसे बात नहीं कराने मतलब कर जो हॉस्पिटल होते हैं लेकिन यहाँ पर इतना जाद अंधर ना कूछा मत और यह जूटा सा और आगे चले तो भाई यह क्या है यहां पर तो भाई सब यह मरावा क्या चल रहा है ऐसे थोड़ी इलाज चलता भाई यहने चल रहा है यहाँ पर थोड़ा आ रंदर चल कर देखता है यहां पर भी एक बंदा मरा पड़ा है बाई सब एक दूर मία डिको मिनिको थाकुकि प स्टमकि क्या होँ है रहए यह नहीं पता चलता क्योंकि o भी डॉक्टर सेमन को मारू हो तो पुलिस वालों को नहीं पता चलेगा और सबसे अच्छी बात यह है कि हम लोग एकदम एजली अंतर एंटर हो गया है लेकिन मुझे समझ नहीं आ रहा कि यहाँ पर इतनी सारे डेट बॉडिस कर क्या रही है भाई मतलब यह लोग किस चीज क हिलाज कर रहे हैं ओभी मेरे होगी बंदों का साफ दिख रहा है वह बंदा पुरा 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 मर चुका है लेकिन लोग फिर भी हॉस्पिलल गें दो घॉंडूट के सारी सारी बांदा नहीं जो जिन्दा हो और अपनी किसी डिसीज का क्योर करवाने के लिए आ रहा हो अभी आपर सारे के सारे बंदे मरे पड़े हैं लेकिन यार इतनी बुरी हालत में क्यों फैकर रहे हैं उन्हें मुझे नहीं समझा रहा है अभी न बाकि आप लोग यहां पर देख पारे हो सच्ची में यह सब्सक्राइब आप लिए नहीं सब्सक्राइब लेकिन यहां पर देखो कि इधर एक्सरे का इंदर पास्वर्ट ड़ा पड़ा है अब भाई देखो अगर अंडर्वार्टर गेंक्स्टर यहां पर है तो भाई वो जिंदा होना चीए मारा नहीं से पोस्मॉर्टम यहां पर हो रहा है तो बाई मैं पुलिस ओलों को मुह तोड़ दूँगा सची बता रहा हूं तो जैसा कि आप लोग यहां पर सामने की तरफ में देख वारे हो कि अभी मैं फिलाल उपर वाले फ्लोर पर आ चुका हूं और यहां पर सामने की तरफ में एक पर पढ़ जागी तो बहुत जादा गड़ बढ़ हो जाएगी तो एक काम करता हूं ट्रैवर को भी फिलाल ना यहीं पर छोड़ेता हूं यह सिक्यूर्टी करेगा नीचे साने वाले बंदोगी तो की जैसे कि आप लोग यहां पर सामने की तरफ में देख पार हो कि अभी म यहांपर उर भी बूरी सोलिया ओगे वह एक शिकटर निकल तू यहां से पहले दूर ते री वह सके लुग देख लगा हूँ थिर भी फिर धुल जे पर इसने गोलिया चला दिया बहुत बुरी तरीके से यानिए की सब को पता चल गयो और यहांपर यह दिखो बढ़ हो य किसी ने कुछ कर रहा है रूप जा रूप जाए तेरी जरुप पढ़ सकती है यहाँ पर चुप जाब दिरी दिरी ऊपर चलना पड़ेगा यहाँ पर एक नी दो नी काफी सारे मुझे लग रहा है एक और आगया यहाँ पर यह देखो डॉक्टर साब एक मिनट रुप जाओ अगर इन्होंने उसका पोस्ट माटम करा और अंडर वर्टर माफिया का तो बहुत ज़दा घड़बड हो जाएगी यहाँ पर उसको दुबार से जितना करना मुश्किल हो जाएगा भाई अभी चुप-चप चल कर देखते हैं क्या सीना उपर क्या चल अभी मुझे कुछ भी नहीं मालूम तो गईसर मुझे पता है क्या लग रहे कि नहीं मुझे अपने साथ ट्रैवर को लेकर आना चीए तो यहाँ पर वही ज़दा बैटर रहता और अभी फिलाल मैं उपर तो पोच चुका हूँ यहाँ पर जितने भी बंदे थे ना मेरे को लग रहा है मैंने अल्मोस सभी को मार दिया है लेकिन अगर अपने साथ ट्रैवर आता ना तो बहुत ज़दा बेटर रहता बाकि ना यहाँ पर आगे से मुझे ना किसी के पिटने की आवाज आ रही है और भाई साथ यहाँ पर आगी तरफ में चलता हूँ यहाँ पर एक बार चुपके बैटके देखता हूँ यह लोग ओ भाई साथ इसके लात ही लात दे रहे है और भाई अच्छी बात यह कि वह जिंदा है अगर वह जिंदा नहीं होता तो उसके चिलाने के आवाज नहीं आती और वैसे उसके अंदर जान बहुत ज़्याद है उसे को इतनी जल्दी मार भी नहीं सकता तो यहाँ पर मुझे सबसे पहले ना उन दोनों को मानना पड़ेगा जो कि पीछे की तरफ में से मारे और यहाँ पर मैंने एक को तो मारा ओ भाई सब इतने सारे बंदे गोली चला रहे जल्दी मुझे यहां से भागना पड़ेगा मुझे कैसे मारना है और यहाँ पर आप लोग सामने की तरफ में देख पा रहे हो भाई कितने जादा खतरनाक लोग हैं यह सारे के सारे तो गाईसर अभी नहीं बहुत जादा गोलिया चलिया और मुझे पता डर किस बात का लग रहा है कि वह जो अंडरवाटर माफिया ना मेरे पास आचुका है और मेरे पीछे पीछे आप यहाँ पर इसने पुलिस वालों गी चीन ली भाई यह तो बहुत तेज निकला भाई साब तभी यह इतना बड़ा माफिया भाई ने बन जाता पुलिस वालों से घंचीन कर ले आया और यहाँ पर सारे के सारे बंदे तरफ में निकल लेते हैं अब यहां पर ना ट्रैवर को ना मारते हो मुझे इन लोग को लग रहा है और यहां पर आप लोग देख पारे हैं नीचे बहुत ज़दा सिक्योरिटी है अभी न मुझे इनको नीचे लेकर मारना ही पड़ेगा जल्दी से आज़ा अगर मेरे साथ यह माफिया है अभी हम दोनों के जोड़ी जोब बहुत जा तकड़ी चलने वाली है यहां पर हम दोनों के पास ही तकड़ी तकड़ी गंस है और उसको भी मारना बहुत ज़दा मुश्किल है मेरे को भी मारना बहुत ज़दा मुश्किल है अब यहां पर सारे का सारे बिचन इक्तम निशान लगा कर बैठे हुए हैं कि जितने भी बंदे आएंगे ना सब को मारेंगे अभी फटवर्ट से थोड़ा सा हमें आगे बढ़ लेना चाहिए यहां से क्योंकि भी नीचे और भी बंदे हो सकते हैं हो सकता बहुत खतरना की बंदे आ गए हो और सामने से देखो भाई कोनार मेरी गन भी रिलोड पे लगी थोड़ा ना एकतम ध्यान से करना पड़ेगा में सारा का सारा काम तो ही बोचता बड़े रहेगा तो गईसर अभी ना फटवर्ट से हम लोग नीचे की तरफ में चलते हैं यहां पर देखो भाई सब कितनी सारी लाश हमने बिचा उत्यरी भाई यह सारी के सारे डॉक्टर कहां से आ रहे हैं भाई पुलिस वाले इनको भेजने हैं के मरने के लिए बाई यह पता ने डर के बिचारे भागे जा रहे हैं इदर उदर और यहां पर तुमारी भैस की नंग एक बंदे को भी छोड़ने नहीं वाला हूँ भी ज इस टाइम पर पूरो का पूरा खाली हो चुका है अभी ना जल्दी से हम लोग भी यहां से निकल लेते हैं बाकी न मुझे यहां पर कोई बेंदा ऐसा नहीं नजारा रहा है जो कि इस टाइम पर जिंदा हो और यहां पर वाई सच्ची में माफिया मेरी पूरी की बुरी ब लेकिन यार मुझे ना एक चीज़ की गड़बर लग रही है यह भी ना फिलाल मेरी सारी की सारी बात है तो मान रहा है लेकिन अगर यह बाद में कोई चलाकी करने ही कोशिश करें मालना हम गाड़ी में बैटे और पीछे बैट के हम दोनों के गोली बजा के भाग जाए गा यहां पर मुझे ना इसा जवर जस्ती मारना पड़ा और ट्रैवर रुक जा भाई ट्रैवर बतानी क्यों चोड़ा हो रहा है उसको बे मतलब मारने में लगा हुआ है और यहां पर यह उठने की कोशिश मत करें दुबार से लेटे रहा है यहां पर ट्रैवर उसा मारना नह निकल लेते हैं तूखी जैसा कि आप लोग यहां पर देख पारे हो ना अभी मैंने इसकी बोडी को उठाके इसके अंदर रखवा जैए ट्रैवर के साथ अभी फटवर्ट से न हम लोग अपनी जल्दी से गाड़ी में बैठते हैं और यहां से निकल लेते हैं और यहां पर ट्रैवर उसे अच्छे से बांद दे रहा है ताकि वो अगर उसे होश भी आ जाए ना तो भी वह यहां से ना निकल पाए तूखी जैसा कि आप लोग यहां पर देख पारे हो कि अभी फिलाल हमने उसकी बोडी अंदर डाल दिया है पुरा पुरा ट्रंक भी बंद कर दिया है और लेशर को पता है कि इसके सारे के सारे राज जो है कैसे मतलब कि पुलीस वाले में लखे हो erगे- हैंसे आग जो लेकिन अब वहीं चीज stories करने कि कहां पर पढ़ा है और अगर हमें पता चल गया तो सार गाना हौना सारी औरहीं हो जाएकि जल्हीस हो दो पर चलो ग जो भी चैनल पे नियों प्लीज आट चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नग भूलना उट जिसने मुझे भी तक इसाट पर फोलो नहीं कर रहा है जल्दी आगर इसाट पर फोलो कर लो मेरे से बात करने के लिए मेरा डिस्कॉर्ट सर्वर जॉइन कर लो इंस्टाइन ड सब्सक्राइब के लिए आगरे से लिए नहीं करके लिए के लिए.